Hello friends, welcome to my channel Benazir's kitchen में आप सबका स्वागत है। विंटर सीजन आ गया है, आज हम Broccoli ki sabji बनाएंगे क्योंकि Broccoli हर टाइम नहीं मिलता है। चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। Broccoli ki sabji बनाने के लिए हमने यहाँ पे देखिए Broccoli लिया है एक, ये मटर ले लिया है, ये onion ले लिया है, ये ग्रीन चिली है, capsicum है, ये spring onion है और ये टमाटर लिया है। यहाँ पे हमने गर्म पानी ले लिया है और Broccoli को हमने अभी पानी में डाल देंगे। सारी Broccoli को हम इसी तरह से पानी में डाल देंगे।
यहाँ पे पहले हमने एक पैन ले लिया है। देखिए पैन को हम थोड़ा पहले गरम कर लिया है और फिर हम वहाँ पे दो टेबल चम्मच Oil डाल देंगे। देखिए Oil को हम पहले थोड़ा गरम कर लेंगे मीडियम फ्लेम पे। Oil हमारा जो है गरम हो गया है। फिर हम यहाँ पे onion डाल देंगे। एक मीडियम साइज का onion हमने बारीक काटा हुआ है, देखिए वो हम डाल देंगे Oil पे। और फिर अच्छी तरह से हम उसे थोड़ी देर के लिए भून लेंगे Oil के साथ। फिर हम यहाँ पे एक बड़ा चम्मच अदरक लहसुन का पेस्ट लिया है, देखिए उसे भी हम onion के साथ अच्छी तरह से भून लेंगे। थोड़ी देर के लिए, पाँच मिनट के लिए हम भून लेंगे, देखिए मीडियम फ्लेम पे। और फिर हम यहाँ पे ऐड करेंगे ग्रीन चिली। हमने चार ग्रीन चिली लिया है, देखिए वो बीच से काटा हुआ है। फिर उसे भी हम डालकर अच्छी तरह से भून लेंगे। फिर हम यहाँ पे एक cup हरा मटर ऐड कर लेंगे, देखिए उसे भी हम भून लेंगे। हम जितना यहाँ पे ingredients डाल सकते हैं उतना ही हमारा जो सब्जी है वो मज़ेदार बनेगा। फिर हम एक मीडियम साइज का टमाटर वो काट काट लिया है, फिर हम उसे भी अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे। देखिए सारे सब्जी को हम मीडियम फ्लेम पे ही भूनेंगे। और हमने एक छोटा capsicum लिया है, वो भी हमने चॉप किया है, उसे भी हम डाल दिया है। और इस टाइम पे हम गैस का फ्लेम जो है वो लो कर देंगे। देखिए हमारा जो सब्जी है वो ज़्यादा नहीं पकाना है, वो मीडियम ही पकाना है। देखिए थोड़ा क्रंचीपन रहेगा, ऐसा पकाना है। फिर हम Broccoli जो है उसे ऐड कर लेंगे। देखिए सारे Broccoli को हम ऐड कर लेंगे। इसी तरह से हमने सारे Broccoli जो है वो डाल दिया है, देखिए। और लो फ्लेम पे ही हम पकाएंगे इस सब्जी को।
और फिर हम spring onion जो है उसे भी हम डाल देंगे, वो भी हम एक कप लिया है। और फिर अच्छी तरह से सारे सब्जी के साथ मिक्स कर लेंगे। देखिए पूरा का पूरा सब्जी ग्रीन कलर का लग रहा है और बहुत ही अच्छा है। और फिर हम यहाँ पे स्वाद अनुसार नमक डाल देंगे और नमक को भी हम अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे। देखिए ये बहुत ही हेल्दी रेसिपी है क्योंकि Broccoli विंटर मौसम में भी मिलता है, हर टाइम नहीं मिलता। ये बहुत ही हेल्दी रेसिपी है। देखिए लो फ्लेम पे हमने पकाया है। फिर हम यहाँ पे दो टेबल चम्मच Vinegar ऐड किया है। फिर हम Vinegar को अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे सारे सब्जियों के साथ। और इस टाइम पे हमें गैस का फ्लेम जो है वो मीडियम कर देना है। देखिए, और फिर हम दो टेबल चम्मच यहाँ पे Soya sauce ऐड किया है और Soya sauce को भी हम अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे सारे सब्जियों के साथ। देखिए इसे क्या होता है, टेस्ट बहुत बढ़िया आता है। देखिए अच्छे से हमने मिक्स कर दिया है। फिर हम ढक्कन लगाकर सात से दस मिनट के लिए हम पकाएंगे ताकि Broccoli जो है अच्छी तरह से पक जाए। देखिए दस मिनट के बाद Broccoli जो है वो थोड़ा नरम हो गया है। फिर हम यहाँ पे आधा छोटी चम्मच काली मिर्च ऐड कर लेंगे और उसे भी हम अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे सारे सब्जियों के साथ। देखिए इस तरह से हमें मिक्स करना है। फिर हम ढक्कन लगाकर पकाएंगे। फिर देखिए पाँच मिनट के बाद हमारा जो Broccoli का स्टेम है वो पक गया है, नरम हो गया है। देखिए अच्छी तरह से हमें मिक्स करना है। हम मिक्स कर दिया है। देखिए हमारा जो सब्जी है वो पक गया है। अब हम इसे सर्व कर लेंगे। ये बहुत ही कम टाइम लगता है और बहुत ही टेस्टी और हेल्दी रेसिपी है। आप किसी भी रोटी, पराठा या राइस के साथ भी इसे खा सकते हैं। आप घर पे ज़रूर ट्राई कीजिएगा क्योंकि सर्दियों के मौसम में Broccoli खाना बहुत ही अच्छा होता है। देखिए हमारा जो Broccoli का सब्जी है वो बन गया है। हमारा जो Broccoli का सब्जी है ये बहुत ही इजी और हेल्दी रेसिपी है। आप कभी भी इसे घर पर ट्राई कर सकते हैं, ज़रूर ट्राई कीजिएगा।
अगर आपको मेरी रेसिपी अच्छी लगी तो लाइक करना, शेयर करना और सब्सक्राइब जरूर करना और पास में रखे बेल आइकन को भी दबा देना ताकि हर अपलोड के बाद आपको नोटिफिकेशन मिल जाए।